हेलो एवरीवन एक वार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूटीव चैनल पर तो फ्रेंट्स आज की इस पीडियो में हम डिस्कस करेंगे पॉल्टी के कुछ इंपोर्टेंट कॉश्चन्स जो में प्रीवियस हैश पीएससी हमेरपर के एक्जाम में यह कुछेगे थे तो फ्रेंट्स इन विक्षेंस के मैं आपको जितने भी अंसर बताओंगा वो फाइनल श्री की की के आकोर्डिंग ही बताओंगा जो हमेरपर बोर्ड ने जारी थी तो फ्रेंट्स आपने क्या करना है इन क्वेशन के शॉट फॉर में नोट से ज़रूर बना लेने हैं क्यूंकि रिवीजन के टाइम यह क्वेशन आपको काफी हेलफुल साबित होंगे यह क्वेशन आगामी एच्पी एससी जी बीटी का मेशन आइसाई कंडक्टर जे वा बॉक्स में दे दिया है बहां पर जाकर वीडियो देख सकते हो बहां पर आपको एच्पी टेट के रिगार्डिंग वन फिप्टी ब्लस वीडियो आपको देखने को मिलेंगी तो फ्रेंट्स वीडियो को शुरू करते हैं क्वेशन नमर 126 में बोला गया कि 26 नमर्ब निश को किसने भारत का समीधान अपनाया था हूँ एडप्टेड़ दा कंसिट्यूशन ओफ इंडिया ओंधा 26 नमबर 1949 तो 26 नमबर 1949 तो 26 नमबर 1949 को भारत का समीधान किसने अपनाया था काफी इंपोर्टेंट क्वेशन है क्वेशन नमर 126 का जो राइटन से वहां का ऑप्शन समीधान के बारे में कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट्स हैं जैसे सन 1947 में कैवरेट मिशन योजना के अंत्रगत भात के समीधान के निर्मान के लिए एक समीधान सवा का गठनी किया गया था डॉक्टर भी एंद्राव को समीधान सवा का समबेधानिक सलहाकार निउक्त किया गया था और समीधान सभा का जो प्रत्तम अदिवेशन हुआ था वो 9 दिसम्ब निए सोचेटालिस को 9 दिसम्ब निए सोचेटालिस को संसद भवन के केंद्रिय कक्ष में प्रारम भुवता डॉक्टर सचेदान सीना को सर्व सम्थी से अस्ताय अध्यक्ष चुना गया था 11 दिसम्ब निए सोचेटालिस को की बैटेक में डॉक्टर लाजेन अध्यक्ष तको सबा का स्थाइए स्थाई अध्यक्ष चुना गया था और प्रारूप समीती के जो अध्यक्ष थे वो डॉक्टर भीमराब अमेडिकर जी थे ये भी अपने याद रखना है समीधान को तियार करने में दो साल ग्यारा महीने और अठारा दिन का समय लगा था ये आप से एक्जाम में पूछ सकते हैं अब कुछ एक इंपोर्टन्ट फैक्ट है कि 26 नमबर 1994 को समीधान बने कर तियार हो गया था और इसी दिन पर अध्यक्ष के हस्ताक्षर हुए थे इसके उपर समीधान 26 नमबर 1949 को बनकर तियार हो गया था प्रन्तु इसके अधिकतर भागों को 26 नमबर 1950 को लागू किया गया क्यों किया गया इसका रीजन है कि 1930 में पूरे भारत में 26 जनवरी का जो दिन था वो स्वाध हिंता दिवस के रूप में मनाय जाता था इसलिए 26 नमबर 26 जनवरी 1950 को प्रत्म गणत अंतर दिवस मनाया गया डॉक्टर भीम रावंबेटिकर जी को भारती समीधान के जनक के रूम में जाना जाता है समीधान सबाद वारा जो गठी थे समीधियां और उनके अध्यक्ष है उच इंपोर्टेंट है उनके बारे में थोड़ा हम डिसकस कर लेते हैं जैसे जंड़ा समीधी के जो अध्यक्ष थे वो जे भी क्रिपलानी थे संचारेन समीधी के डोक्टर आजेंदर परशाथ थे और संग समीधान समीधी और एवं संग समीधान पराया तो भारत की जनता ने अगला प्रशन को समीधान ही कि नुमर्य ताइस में बोला गया कि भारत स्विक्वियuste नहीं मुल्भूत कर्टी सद्वारिश मूल्भूत कर्टत्ब्यशihen मूल भूत कर्तब्यों का जो उलेख है वो समीधान के भाग चार क में यह अपने नौट ओन करेना है कई वार एक्जाम में पूछा गया है इसमें है भाग चार क में मूल भूत कर्तब्यों के बारे में बताया गया है और इसका जो अनुचेद किस अनुचेद में है ये 51K में है भाग इसमें है भाग 4K में है और अनुचेद 51K में इसका वर्नन है ये अपने याद रखना है तो option number D is question क्या राइटन्स रहे हैं मूर भूत करतब्यों में विडिक सुईकरिती जो है वो शामिल नहीं है वाकी समाजिक सुईकरिती होगी नैतिक सुईकरिती होगी और राजनैतिक सुईकरिती जो है ये तीनों जो है वूर्भूत करतब्यों में शामिल है next question में चलते हैं question number 129 में बोला गया है अगले प्रेशन में बोला गया कि नीती आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन है काफी important question है who is the ex-officio chairman of the नीती आयोग तो नीती आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है काफी important question है इस question का right answer है आपको पतागा एक जनवर नीती आयोग की जो स्तापना थी अब बात करते हैं नीती आयोग के बारे में कोच detail में discuss कर लेते हैं एक जनवरी 2015 को मंत्री मंडल के एक परस्ताव केते हैं तो योजना आयोग की जगा एक नई संस्ता जिसे राष्ट्री भारत परिवर्तन संस्तान National Institution for Transforming India नीती कहा गया अस्तित्य में आई थी आम तोर पर इसे नीती आयोग के नाम से जाना जा रहा है ये एक गयर संबेधाने के निकाय है और नीती आयोग की जो स्रचना है वो परद्धान मंत्री होता है उपद्यक्ष परद्धान मंत्री द्वरा नियुक्त विशेशक गया होता है अर्थ शास्त्री अर्विन्द पफ़्यक्ष इस हमें राहताए और आर्विन्ड पफ़्यक्ष नूट दौग। प्रज़ेंट में जो उपध्यक्षर्मन नीटी अयोग के बहु नियाद लखना है नीटी अयोग ने योजना युग स्थान लियो घंडरा निया स्थान और दो आपको प्ता होगा वहूnten समय तो जो प्रत्थमु पद्यक्ष जो गुलजारी लारनन्दा थे यह आपने याद रखना है तो आप्शन नमबर ए जो है इस क्वेशन का राइट इस रहा है नीटी आयो का पदेन अजयक्ष कौन होता है प्रधान मंत्री होता है नीटी आयो की फुल फॉर्म आप से बूश सकते ह अब राष्टरपती के बारे में कुछ इटेल में डिसकस कर लेते हैं राष्टरपती की जो है होती है वो 35 वर्स की आयू उसकी पूरी होनी चाहिए वे लोग सब्सक्राइब निर्वाचित होने की योगिता रखता हो किसी भी सरकारी लाव के पद परासीन नहीं होना चाहिए और राष्ट्रपदी पद के लिए नाम का जो प्रस्ताब है उसका नुमोद न जो है वो कम से कम 50-50 निर्वाचिकों को दोरा किया जाना चाहिए इसकी जो निर्वाचिक रक्रिया होती है और राष्ट्र株दी की वो एक अपर्तिक शुरूप से एक निर्वाचिक मंडल द्वारा चुना जाता है जिसमें संसति के धोनों सदनों के निर्वाचित सदस्या और बिधान सभा और संग्यक्षेत्र के निर्वाजद सतस्या भाग लेते हैं राष्ट्रपदी पद के लिए चुनाव के लिए अनुपातिक प्रतिनित्व की एकल संक्रमणिया प्रणाली को बनाया गया है राष्ट्रपदी के चुनाव से संबंदित विवादों का चानवीन त से पूर्ब भारत के राष्ट्रपद भारत के मुख्य नियाधी शिया उनकी अनुपस्तिती में सर्वोज नियाले के वरिष्टतम नियाधीश के समख्ष पद अभम गोपनियता की शप्त लेनी पड़ती है और महाव्योग क्या महाव्योग जो है उसका जो भारती समीधान समीधान करने पर उसके विरुद महाव्योग चलाकरू से पद्द चुथ किया जा सकता है महाव्योग प्रस्ताव जो है वो संसदे के किसी भी सदन में लाया जा सकता है ये आपने याद रखना है तो आपने कोछ ये इसकुस किये इंपॉर्टन फैक्ट डिसकुस किये जहा अब ही प्रेजन पर कोन है श्री मतीद्रफ अस्टेट से बहुत बिलोंग करते हैं ऊप राश्रपति जो है राजस्तान स्टेट से वह बिलॉग करते हैं पर एक तषी कर दिस में में सैख्टीव के जाता तो राजशे सभा का कार्यकाल निन्या किया जाता है कि इसके द्वारा कुष्ण नबर 131 का जो राइटन्स रहे वापको पता होगा समीधान के इस दस्यों की जो अधिक्तम संक्या है कि अधिक्तम संक्या जाते हैं और इसका कारेकाल के बारे में बात करते हैं राजे सबाय के सथाई सदन है वे कभी भग नहीं होता बल्कि इसके एक दिया इस दस्या जो है वो हर दो वर्षबाद अबकाश ग्रहन कर लेते हैं और इनके स्थान पर नएस दस्याओं का चुनाब हो जाता है इस प्रकार राजे सबाय के पर्धी एक सदस्या का जो कार्या काल होता है वो छे वर्षबाद का होता है ये अपने आपने याद रखना है और भारत का उपराष्टरपती होता है वो राज्यसभा का पदेन सभापती होता है तथा राज्यसभावने में से किसी एक्षदस्या को उपसभापती निर्वाचित करता है सभापती की अनुपस्तिती में वो सभापती के कर्दब्यों का पादन करता है और राज्यसभा के जो प्रत्म उपसभापती थे वो श्री एस्वी कृष्णामूर्ती राप थे राज्यसभा को जो पहली वार गठन था वो 3 अपरायल 1902 को किया गया था और इसकी वैटक जोती बो तेरा मई उनीसो बावन को हुई थी ये भी आपने याद रखना है केविल राज्य सवा को ही अधिकार प्राप्त है कि वे समीधान के अनुछेद 312 के तहत अकिल भारतियां सेवाओं का स्रेजन कर सके ये भी आपने याद रखना है और केविल सदस्या को रास्ट्री महत्व का गोशित कर सके ये भी आपने याद रखना है राज्य सवा सदस्या जो प्रधान मंतरी बने थे वो कौन-कौन थे वो श्रीमति इंद्रा गांदी जी थी एच डी देव गोड़ा जो थे आई के गुजराल जो थे डोक्टर मनमोन सिंग जो ये जो राज्य सवा सदस्या थे जो प्रधान मंतरी बने थे यह आपने याद रखना है सबसे राज्य सदस्या की जो संख्या है वो सबसे ज्यादा किसकी है वो उत्रपरदेश की है 31 सदस्या चुनके आते हैं सांसर चुनके आते हैं राज्य सबा के लिए उपी से और यह म या एक प्रिच्छा की जो शक्ती है, वो किसमे है, काफी important question है, question number 132 का जो right answer है, वाका option number B है, अंतरन नहित है, impliqued है, option number B, इस question का right answer है, अगले प्रशने पर चलते हैं, question number 133 में बोला गया है, कि राज्य विधान सभा की कार्य काल को कितने इस मेरे तक बढ़ाया जा सकता है, why what time can the duration of the state legislative assembly be extended तो काफी important question है तो राज्य विधानसवा के कार्यकाल को कितने समय तक बढ़ाया जा सकता है काफी important question है question number 133 का जो right answer है वो आपका option number B है एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है अब बात करते हैं विधानसवा के वारे में तो आपको राज्य विधानसवा के बारे में कुछ detail में discuss कर लेते हैं विधानसवा राज्य के विधान मंडल का निमन सदन है इस सदन को लोगप्रिय सदन भी कहा जाता है और मतदाताओं की यो जो योगिता होनी चाहिए मतदाता होने के लिए 18 वर्ष की आयू प्रावत भारतिय नागरिक होना चाहिए का पांच वर्ष का होता है कि इस में से पूर्ब भी भंग किया जा सकता है संकटकाल की गोषना होने पर एक वर्ष के लिए संसर्दिस सब्दी को बढ़़ा भी सकती है प्रंतू ये बड़ी हुई अधिक से अधिक संकटकाल किसमापती के छे माँ वाद तक हो सकती है यह अपने अधिक ना है क्या होता है संकटकाल की घोशना होने के बाद एक वर्ष के लिए संसद इस अधिक को बढ़ा भी सकती है प्रण्तु ये बड़ी हुई अब दी जो है वधी कर संक्ट काली किसमाप्ति के 6 माह तक हो सकती है संसर संक्या संक्या की तुर्तेक राजिया की विधान सब्वन में कम से कम 60type 600 अब बाद जो है गोवा में 40 है मिजोर में 40 है सिक्की में 32 है इसे इन्हें अनुछेद 371 के तहत अनुछेद 371 के तहत विशेश राज्य का दरज़ा देख रही यह विवस्ता की गई है और आपको पतागा सबसे ज़्यादा जो विधानसवा सीटे वो सदस्या जो है वो किस स्टेट में चुन जाते हैं यह भी आपको पता होना चाहिए तो अप्शन नमबर इभी जो है इसकुष्ण का राइट असर है राज्यास विधान सब्सक्राइब के कार्याकाल को एक वर्ष किस में तक बढ़ाया जा सकता है ऑप्शन नमबर भी इसकुष्ण का राइट असर है नेक्ट कुष पर चलते हैं कुष्ण नमबर 134 पर चलते हैं इसमें बोला गया कि भारती समिधान की साथ विए नुसूची में उलेकित समवर्ती विश्यों के संबंद में कार्यापाली का शक्ती नहित है गिसमें है कुष्ण नमबर 134 का जो राइट असर है वहां का ऑप्शन नमरी है सेंटर जो है केंदर जो है इस कुष्ण का राइट अंसर है तो भारती समिधान की साथ विए नुसूची आपको पता हुगा साथ विए नुसूची में संग सूची के सतानुए विश्यों है राजे सूची के 66 विश्यों है और समवत्ती सूची के 47 विश्यों का वर्णन है किसमे साथवी अनुसूची में यह अपने याद रखना है इस वीडियो को यह लास्ट क्वेशन है क्वेशन नमर एक सो पैंटिस में बोला गया है कि पंचायत के चुनाब आयोजित होते है दा इलेक्टन्स टूथ पंचायत सार टूबी है पंचायत के चुनाब आयोजित होते हैं को अपनचасई के बारे में हम थोड़ाам डिटेलमheld में इसनश्वा संशोधन करा पंचायती राज संस्ता को समिधानिक मानिता दे दी और समिधान में भाग 9 को पुना जोड़कर तथा है सुबाग में सोला ने एनुचेदों 243 के से लेकर 243 नहर तक समिधान में ग्यारवी एनुसूची जोड़कर पंचायत के गठन पंचायत के सदस्चियों के चुनाव सदस्चियों के लिए आरक्षन तथा पंचायत के कारियों के संबंद में भ्यापक प्रावधान किये गए यह भी आपने याद रखना है सरवर्थम राजस्तान के नागोर जिले में दो अक्तूबर ने सोनस्ट को पंडे जोहला नहरू ने पंचायती राज के नीवर की और इसी दिन इसे संपूर राज्या यानि के राजस्तान में लागू किया गया था ग्राम पंचायत के प्रतेक सदस्या प्रतेक पाद हितू चुनाव लगने की जो नियूंत मायू है वो कितनी है वो 21 वर्ष है यह आपको पता होना चाहिए तथा ऐसा व्यक्ति सरकार के अधिर किसी लाग के पद पर नहीं होना चाहिए इस कॉश्न का राइटैंसर है पंचायत के चुनाव आयो जित हते हैं परतेक पाच वर्ष में पंचायत के प्रतेक पाद चुनाव लगने की जो नियूंत मायू है वो 21 वर्ष है यह अपने याद रखना है तो फ्रेंट्स आज किस वीडियो में वस इतना ही आज हमने पॉल्टी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेशन डिसकस किये जो प्रेविएस हमेरे पर के एक्जाम में ये क्वेशन पूछे ये थे फ्रेंट्स आज किस वीडियो में वस इतना ही आज होप आपको वीडियो अपसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कर दे हैं तो थैंक यू फ्रेंट्स